इंटरव्यू की शुरुआत मैं इस प्रश्न से करूँगी। आपने सुना होगा बंगाल इलेक्शन होने वाला है 2021 में अप्रैल।
हम्म, तो उससे हमें क्या लेना देना?
लेना देना है आपके नेता को Rakesh Tikait जी को।
कौन को? क्यों?
उनको वो कहते हैं कि बंगाल में भी जाके हम महापंचायत करेंगे।
अरे बंगाल में महापंचायत करो म, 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 मतलब कि हिमाचल में महापंचायत करो। यदि ऐसी बात करोगे तो किसान ने किसानों का एक पैसे का फ़ायदा नहीं कर पाओगे। तुम बंगाल में महापंचायत करोगे किनका किनके समर्थन में? किनके समर्थन में?
हाँ यही पॉइंट पहले
किनके समर्थन में? उनकी Mamata Banerjee के समर्थन में। Mamata Banerjee किसानों को देंगी डेढ़ सौ ले आना।
हाँ।
हाँ Mamata Banerjee देंगी वहाँ से ले आना। क्या देगी Mamata Banerjee किसानों को? क्यों जा रही हो ममता अरे तुम बैठ और सुनो हम कह रहे कि अब हम बात करेंगे प्रधानमंत्री से कृषि मंत्री से और राजनाथ से। हमें क्यों बता रहे हैं बिका हुआ कि इन्होंने हमें मोर्चे में शामिल नहीं किया था।
अच्छा।
और हम बैठे बैठे यहाँ टेसू से चिल्ला बॉर्डर पे हमारे साथ के कहते तुम ना बुलाए को जाए हमारी माउते हैं। हमने हम तो बुलाए ना है। तो जब हमें इनकी चार पाँच बैठक हो गई तब हमने एक फ़ोन किया था राजनाथ सिंह से कि हमारी भी बात सुन लो यार हमारी कोई सुनता ही नहीं है। तो उन्होंने आइए। तो राजनाथ की कोठी पे हम चले गए थे और वहीं आ गए थे नरेंद्र तोमर कृषि मंत्री क्योंकि हम बुज़ुर्ग हैं हम सब सब हमें जानते हैं। ये ही नहीं हमें कुछ पूछते। मोर्चा वाले तो ये समझते तो चूती आया उल्लू का पट्टा है। चलो समझ रहे तो उन्हें। तो राजनाथ और उन्होंने कृषि मंत्री तोमर ने हमसे ये कहा था हमें अपना मांग पत्र दे दो। इनका जो मांग पत्र है वो तो था ही। उसके अलावा हमारा था किसान आयोग का गठन करो। किसान आयोग में किसान रहेंगे और किसानी फ़सलों के दाम तय करेगा। और बहत्तर साल से किसान किसान विरोधी नीतियों के कारण कर्जदार है तो कर्जा को माफ़ करो। इस पे कृषि मंत्री जी ने हमसे ये कहा था कि हम प्रधानमंत्री जी से बात करेंगे और आपकी समस्या का समाधान कर देंगे।
हाँ। हुआ समाधान।
अरे सुनो तो सही, हम आए पाए तब तक तो ने कही भानु बिक गो, भानु राजनाथ के पास पहुँच गो, ठाकुर भानु है और ठाकुर ही राजनाथ हुए और ठाकुर ही नरेंद्र तोमर हुए और ठाकुर ही मुख्यमंत्री है और सब ठाकुर मिल गए। इनने हत्या काट दी। फिर भी हम तो की बात करते हैं। <laughs> एक बात बताओ, अब भी हम कह रहे हैं, अब भी हम प्रधानमंत्री से, गृह मंत्री से, कृषि मंत्री से और राजनाथ रक्षा मंत्री से सबसे बात करके देश के किसानों की समस्याओं का समाधान करवाने का पूरा कोशिश करेगी। लेकिन बंगाल में
हाँ, बंगाल में।
बंगाल में ममता का समर्थन और भाजपा का विरोध करके ये हमारा किसान नेताओं का दायित्व नहीं बनता है। यदि तुम किसान नेता हो तो इससे तो किसान यूनियन छोड़कर राजनीतिक पार्टी के नेता बन जाओ तो ज्यादा फायदा हो सकता है।
एक आपने वीडियो वायरल हुआ सुना होगा कि कांग्रेस की एक जो अ, कार्यकर्ता थी वो ये सबको कह रही थी कि अगर किसी को शराब भी बांटना पड़ता है तो शराब भी बांटो, लेकिन ये समय ऐसा है कि कांग्रेस के लिए बहुत अच्छा समय है और आप सबको अपना योगदान देना होगा।
जी। जी। जी।
Rakesh Tikait भी कुछ वैसे ही बोल बोलते हुए नजर आते हैं, क्या कहिएगा इस पर?
जी जी। कांग्रेस बहुत अच्छी पार्टी है।
हाँ।
कांग्रेस अम्मा है, अम्मा अम्मा किसकी अम्मा?
किसकी?
बेईमानी की अम्मा। और कांग्रेस ने इस देश को, राजनेताओं को बेईमानी करना सिखा दिया। मेरी उम्र सत्तर साल है, मैं लला नहीं हूं, मैं, मैं कोई मासूम बच्चा नहीं हूं, मैं वो हूं जो कांग्रेस के नेता कहते थे किसानों अधिक अन्न उपजाओ, देश को खाद्यान्न के ऊपर आत्मनिर्भर बनाओ। हमारे बाप दादे लगे रहे आत्मनिर्भर बनाने में और कांग्रेस के नेता लगे रहे भारत के पैसे को स्विट्जरलैंड ले जाने में। तो बेईमानी किसने सिखाई? ये कांग्रेस की सत्ता थी, कांग्रेस ने बेईमानी करना शुरू कर दिया। फिर तो सब लोग जी सोच ले करे राजनेता बनो, राजनेता बनो, बेईमानी करो। हमारी मायावती सोच ले करी और सबने सोची है यही। फिर तो जो नेता बनता है, सम, नेता का मतलब था सुभाष चंद्र बोस थे नेता।
हाँ।
क्या था? जान दे दो पर सम्मान न जाने पावे देश का, ऐसे नेता होते थे। लेकिन कांग्रेस के नेता आए, उनने कई सारा देश आए बाहर में। पहले अपनी भल्लो गठरियां यहाँ की बैंक भर दई और फिर पैसा स्विट्जरलैंड में पहुंचाए दो बेटा। तो इनकी कांग्रेस मानने की तो मुझे बात मत करो, मेरा जीव जज जाता है। ये अम्मा है भ्रष्टाचार की अम्मा, जननी कांग्रेस जननी, काऊ बरी लग जाए मुझे बहस करे, बहस करे हमसे। हम और चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत एक बार लाल किले पे आए थे कि स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू करो। तीस दिना रहे बेटा और इकतीसवें दिना चौरासी टेंट है लाल किले पे, बहुत बड़े बड़े। नरसिंह राव प्रधानमंत्री कांग्रेस ने पता कर लो, चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत राष्ट्रीय अध्यक्ष और ठाकुर भानु प्रताप सिंह उत्तर प्रदेश अध्यक्ष, भारी लठ पर आओ भारी नरसिंह राव ने प्रभाव। और चौरासी टेंटन में लाल किले से आग के गोले फेंक फेंक कर आग लगा दी थी। रजाई गद्दऊ सजे नाय रहे। और चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत ने मुझसे कहा था, तू जा, अब ये तो इन्होंने हम पे कब्जा कर लिया, अब तू प्रचार करके लोग लाना फिर। अब मुझे तो ये जेल ले जा रही। नरसिंह राव सरकार में चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत देश के ईमानदार नेता, और किसी ने कहीं उनके साथ कोई नहीं किया था। नरसिंह राव ने, कांग्रेस के नेता ने, कांग्रेस के प्रधानमंत्री ने, कांग्रेस के प्रधानमंत्री थे उस समय नरसिंह राव, और वो वो थे, कौन थे वो, कृषि मंत्री बलराम जाखड़, उन्हें जेल भेज दिया था।
हाँ।
कौन सी जेल? तिहाड़ जेल में भेजा था। जो अब कांग्रेस कह रही है कि चाय कछी करो, चाय कछी करो। रमेश बाबा ने हमें ग्यारह में भेजा था, तेरह में भेजा था। यमुना बचाओ, गंगा बचाओ, देश बचाओ, किसान बचाओ, ब्रज बचाओ, किसान आयोग का गठन करो, स्वामीनाथन आयोग को लागू करो। क्यों नहीं किया इन्होंने, कांग्रेस वालों ने? तब हमने इनसे नाराज होके हम कह रहे हैं आज खुले हम हमने भाजपा का समर्थन किया था, इनका विरोध किया था, इनको हराएँगे, इन्होंने हमारी बात नहीं मानी थी। हम आए, हम आए ग्यारह में, एक मार्च से हम ग्यारह को वहां से इलाहाबाद से चले थे और डेढ़ महीने पहुंचे थे यहाँ, और पंद्रह दिन जंतर मंतर पर धरना लगाया था, इन्होंने कोई बात नहीं मानी थी। फिर तेरह में आए थे। तो कांग्रेस का, कांग्रेस जो कर रही है वो ऐसा इंतजाम कर रही है। मैं तो सरकार से मांग करता हूं, जो गलत कर रहा है, हमारी ये मांग है, हम किसी पार्टी के नहीं हैं, हमारी मांग ये है जो गलत कर रहा है, जो लाल किले पर दूसरा झंडा फहरा रहा है, पुलिस को मार रहा है और उद्दंडता कर रहा है और गलत बात कर रहा है, उसको दंड मिलना चाहिए। दंड नहीं मिलेगा तो हम जैसे ईमानदार नेताओं को कौन पूछेगा? फिर तो सारे लोग बेईमानी करने लगेंगे। जैसे कांग्रेस को देखकर, कांग्रेस को भ्रष्टाचार की अम्मा हमने बताया, हम फिर बता रहे, कोई हम पर आरा रख दे लेकिन बात नहीं बदल सकता। हम कह रहे हैं यदि कांग्रेस भ्रष्टाचार नहीं करती, स्विट्जरलैंड की बैंक में पैसा नहीं पहुंचाती, तो कोई भारत का राजनेता मन नहीं करता राजनीति में आकर बेईमानी करने का। इन्हें सिखा दिया सबको।
ठीक है। भानु जी, Rakesh Tikait जी पे क्या कहिएगा? वो तो आजकल एबीपी न्यूज़ हो, आज तक हो, कोई सा भी न्यूज़ हो, सब में उनको एक इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है।
जी।
बड़ा फेमस हो गए हैं Rakesh Tikait जी, और आपको कोई नहीं पूछ रहा है इस समय, क्या कहिएगा?
बहुत फेमस हैं। हाँ, हमें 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 कोई पूछो चाहे मत पूछो, हाँ, जो Rakesh Tikait ये कह रहे हैं वो ऐसी उल्टी सीधी बात करते हैं, हम उनको बालक समझ के माफ कर रहे हैं।
हाँ,
उल्टी सीधी क्या उन्होंने कह दी क्या हम आग लगा देंगे फसलों में।
हाँ,
अरे किसान की फसल में आग लगाने वाला किसान नेता हो सकता है?
किसानों की फ़सलों को हम जलवा देंगे, लेकिन दिल्ली रहेंगे। ये कोई तरीका है, हैं? ये कोई तरीका है? इसलिए लेकिन वो चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत के सुपुत्र हैं, इसलिए हम उन्हें माफ़ कर रहे हैं। और नहीं तो ये बताइए, तुम ही बताओ, अरे हम फ़सल जलवा देंगे। अरे फ़सल जलवा दोगे तो जा, जा, काय को दिल्ली में? जब फ़सल ही जला दे, आगे दे देते सब में, देश में आगे देश से जलवा दो, फ़सल जलवा दो, किसान जलवा दो, किसान की बहू बेटन जलवा दो, सबन जलवा दो। इस तरह की बात करना देशद्रोह है, देशद्रोह। फ़सल जलवा दी उनने, गेहूँ रहो न कहूँ, न घर को रहो न बाहर जर जा तो घर को कर रहे हो। अरे फ़सल जर गई तो गेहूँ ना रहेगा ना गन्ना रहेगा ना सरसों रहेगी, कछु ना रहेगा। और ना रहेगा तो ना तो किसनटा रहेगा, भूखो मत जाओ, न तुमको रहेगा, फिर क्या खाओगे? तो साल भर बाद फिर आवेगा दूसरी फ़सल, तब तक सब मत जाएँगे देश के।
हाँ।
तो सब मान रही है तो वैसे ही मादा जहर ही परियाँ देके आग का ही लगवा रहो
ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे भानु जी एक और आप पे बड़ा लांछना लगाते हैं वो। कहते हैं कि भानु जी तो ऐसे ही हैं, नाम नहीं लेते आपका, लेकिन इशारे से बड़ा बोलते हैं।
हम हाँ हाँ हम तो जी हाँ
भानु जी तो ऐसे हैं, एक है किसान नेता जो बिक गया है, ये वो साथ नहीं दिया, क्या बोलेंगे उनको?
जी हाँ ऐसे ही कहते हैं। हाँ ऐसा एक है किसान नेता, एक किसान नेता भानु प्रताप सिंह है।
हाँ। हाँ।
वो ऐसा नेता है जिसने कभी बदमाशी नहीं करी, कभी वो बिका नहीं, और जो मुझसे बिकने की कह रहा है वो रोज बिका है, रोज बिका है, रोज बिका है। उसका बाप एक दिन कह रहा था मुझसे, जब मैं प्रदेश अध्यक्ष था तब, कि भानु प्रताप सिंह हमारे राकेश को समझाओ, ये मेरी बदनामी करवा रहा है।
हम्म। बताइए।
उस उस समय से बिकना शुरू कर दिया था और आज भी बिकता है। लेकिन बात क्या है, आप लोग मीडिया वाले, आप जो उल्टी सीधी बात कर रहे हैं उसकी बात सुनते हैं, ईमानदार लोगों को कोई पूछता नहीं है।
हम्म। आपको पूछ रहे हैं भानु जी हम लोग।
हाँ तो पूछ रहे हैं तो बता रहा हूँ, सारे देश नहीं सारे विश्व की संपत्ति एक तरफ़ रख दी जाए और भानु जब खड़ा होगा तो हल्की हो जाएगी वो।
हम्म।
भानु को कोई खरीद नहीं सकता, भानु कहीं बिक नहीं सकता। और बिकने वाले जो भानु को बिका हुआ बता रहे हैं उनके लिए चैलेंज है कि सारे राजनीतिक पार्टियों से संपर्क करें वो, सारी राजनीतिक पार्टियों से, और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बतावे वो कि भानु फलाने वक्त फलाने रुपए में बिका था। और यदि वो चाहें तो मैं उनके डेटा वाइज बातें बता सकता हूं कि फलाने वक्त तुम यहां बिके थे, फलाने वक्त तुम यहां बिके थे।
ठीक है एग्जाम्पल बताइए थोड़ा Rakesh Tikait जी का।
अब एग्ज़ाम्पल आपको नहीं बता रहा हूं, जब पूछने आगे बात तब बताऊंगा।
क्यों नहीं बताइए? ए, एक आध एग्जाम्पल अभी नहीं राज नहीं खोलिए।
ना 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 अभी नहीं। देखिए ऐसा है, मैं जो मेरा नाम नहीं ले रहा है, यही तो कह रहा है एक एक किसान नेता बिक गया है।
हाँ हाँ
जब मैंने उसका खोल दिया तो वो बोला कि मैंने तेरा कब कहा था, तो मैंने तो दूसरे किसान नेता का कहा था।
हाँ।
फिर मेरा नाम खुलवाओ तो मैं एग्ज़ाम्पल सब खोल दूँगा, सब एक एक खोलूँगा।
लेकिन जब तक मेरा नाम नहीं लिया जाएगा तब तक किसी किसान नेता की बेईमानी की मैं पत्रा नहीं खोलूंगा।
अच्छा, एक मुझे बात बता दीजिए, जितने भी अभी किसान नेता आंदोलन को कर रहे हैं, मुख्यतः तो राजीव Rakesh Tikait ही दिख रहे हैं, क्या लगता है कितने लोग बिके हुए हैं और कितने लोग जो है भ्रष्ट हैं, मोटे मोटे तौर पे?
जी जी जी। मोटे मोटे तौर पे, मोटे मोटे तौर पे अब ऐसे ही समझ लो।
हाँ। अच्छा, मतलब मोटे मोटे तौर पे अधिकतर लोग। बहुत बहुत शुक्रिया भानु जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी तमाम बातें हमारे बीच रखने के लिए। धन्यवाद।